हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम शुरू कर रहे हैं सुरेंद्र मोहन पाठक द्वारा लिखा गया सुधीर सीरीज़ का मज़ेदार उपन्यास overdose का part seven. Please like, share, subscribe my channel. मेरी बाह तब भी उसके गिर्द थी, जिसका घेरा पता नहीं कब इतना छोटा हो गया कि वो बिल्कुल मेरे साथ आ सटी थी और उस बात से उसे कोई इतराज़ नहीं जान पड़ता था। मेरा वो हाथ धीरे धीरे उसका जिस्म सहलाने टटोलने लगा था। वो इस बात से भी बेखबर जान पड़ती थी। असल में टोकस वहाँ जाना चाहता था, मैं तो यूं ही उसके साथ चली गई थी। वो वहाँ क्यों जाना चाहता था? वो डिम्पल की दरखास्त पर क्लब से उसकी कोई चीज़ लाया था। क्या चीज़? सफ़ेद पाउडर से भरे पॉलीथीन के छोटे छोटे पैकेट। हीरोइन? हाँ, हीरोइन की वजह से ही मैंने टोकस का जिक्र पुलिस से छुपाया था। कमाल है, पहले तुम्हारी जिद थी कि तुम नशे के सौदागरों की कोई बात मेरे से नहीं करोगी। तुम मुझे ये बताने के लिए तैयार नहीं थी कि डिम्पल को हीरोइन कहाँ से हासिल होती थी। अब एकाएक तुम्हें इस बात के जिक्र से कोई परहेज नहीं, ऐसा क्यों? तुम गलत समझ रहे हो। नशे के सौदागरों के जिक्र के ख्याल से मेरी अभी भी रूह कांपती है, लेकिन टोकस का नशे के सौदागरों से कोई वास्ता नहीं, कोई रिश्ता नहीं। उसने तो डिम्पल का वो सामान क्लब से कलेक्ट करके सिर्फ डिम्पल तक पहुंचाया था, वो भी इसलिए क्योंकि उस रोज़ डिम्पल क्लब नहीं आई थी, वरना वो खुद ही कलेक्ट करती। किससे? मुझे नहीं पता किससे। टोकस ने वो आइटम क्लब में किससे कलेक्ट की थी मुझे नहीं मालूम, न मैंने पूछा था न उसने बताया था। ये भी हो सकता है कि ऐसी कलेक्शन रूबरू न हुई हो। हो सकता है कोई वो सामान वहाँ डिम्पल के नाम छोड़ गया हो और बाद में डिम्पल की रिक्वेस्ट पर उसको पहुँचाने के लिए टोकस ने उसे अपने कब्जे में कर लिया हो। समझे? हाँ। तुम्हें, वो यंग भाव में बोली, मेरी बात पे यकीन है? पूरा। ओह, तुम कितने अच्छे आदमी हो। उसने मेरे अपनी ओर के गाल पर एक चुंबन अंकित किया। मैं उसकी आंखों में झांकता हुआ बोला, अब अच्छे आदमी से तुमने बोहनी की है, हो सकता है। वो इठला कर बोली, ऐसा ही हो, ठीक है, हो तो हो, तुम मुझे पसंद आए। पहली बार तो मेरे बारे में तुम्हारी राय ऐसी नहीं थी। पहली बार, पहली बार के साथ गई। बढ़िया, आइंदा भी मुलाकात होती रही तो याद करोगे कि कोई मिला था। मैं ज़रूर याद करूँगा। तो टोकस, ड्रग पेडलर नहीं? अरे नहीं। शमी, वो भी नहीं, कोई भी नहीं। Red dragon club, drug peddling का अड्डा नहीं? नहीं। पक्की बात? हाँ। कैसे गारंटी है तुम्हें? है किसी तरीके से। ऐसी बातें कहीं छुपती है। अब छोड़ो वो किस्सा। छोड़ दिया। अच्छा किया। क्या फ़ायदा ऐसी बातें करने का। ठीक, अब चलें। उसने उत्तर न दिया। चलें हम, वो अर्थपूर्ण स्वर में बोली, थोड़ी देर रुक कर चल सकते हैं। नादानी होगी। उसने अपना एक पक्ष ज़ोर से मेरे साथ रगड़ा। थोड़ी से ज़्यादा थोड़ी देर। बोला ना, नादानी होगी। वैसे मुझे गारंटी है, जो ग्लोब इस वक्त मेरे होश उड़ाए दे रहा है, उसके मुकाबले का दूसरा नहीं होगा। सारी दिल्ली में और आसपास चालीस कोस तक। यही है, वो मादक स्वर में बोली। यही, ये देखो। उसने मेरा हाथ पकड़कर अपने दूसरे वक्ष पर रखा। ग्रेट ग्रेट, मैं बोला, जस्ट ग्रेट, इससे कहते हैं चुम्पड़ी। और दे दो तो फिर better luck next time honey. तुम तो दिल तोड़ रहे हो। तुम चाहती हो कि शमी यहाँ पहुँचे और हमें यूँ इकट्ठे देखकर हम दोनों की खोपड़ी तोड़ दे। Oh no, he will do exactly that. Oh no, then come on. वो मेरे साथ हो ली। हजरात, उस दौरान जो ख़यालात यूअर्स ट्रूली के जेहन में आए, इन्हें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सेक्स एक ऐसी रहस्यमयी शक्ति है जो जैसे एकाएक दुश्मनों को दोस्त बना देती है, वैसे ही एकाएक उतनी ही तेज़ी से दोस्तों को खतरनाक दुश्मन बना देती है। इसलिए कहा गया है कि कुत्ते के अलावा किसी के प्यार में ताकत होती है तो औरत के प्यार में। और इसलिए ये भी कहा गया है कि hell hath no fury life है वुमेन इसका। तिरस्कृत प्रिया से बड़ा कहर कोई नहीं, कहीं नहीं। धुतकारी गई माशूका का खून खराबे पर उतर आना कोई बड़ी बात नहीं। आप किसी से जिस्मानी ताल्लुक़ तोड़ना चाहते हैं तो ऐसा करने में बहुत सावधानी बरतिएगा, क्योंकि जब आप ऐसी कोई कोशिश करेंगे तो आपकी अब भूतपूर्व बनने जा रही जाने तमन्ना आपको ऐसा नहीं करने देगी। आप ऐसा कोई इशारा भी करेंगे तो वो आग बबूला हो उठेगी, आसमान सिर पर उठा लेगी, कहर डालने की तैयारी करने लगेगी। यूँ समझिए कि आपकी पालतू बिल्ली एकाएक शेरनी बन जाएगी। नतीजन आप अपने आप को शेरनी को लाड प्यार पुचकार से नवाजते पाएंगे ताकि वो आपको उगेड़ कर न रख दे। आप नाइस टाइगर, नाइस नाइस करते उसे उसे सब डू करने लगेंगे। बहुत लोगों ने सालों शेरनी की पुछ-पुछ की है, लेकिन हाथ कभी कुछ नहीं आया। ये हकीकत सदा बरकरार रही है कि आप शेरनी को पूंछ से थामे हैं, जो पकड़ ढीली होती है आप पर ही झपटेगी और आपको खा जाएगी। ऐसा ही होता है औरत का प्यार, फेटल अट्रैक्शन। ये तमाम बातें मैंने इसलिए कही क्योंकि दिल्ली शहर में लोग बाग मेरे कैसानोवा वाले इमेज से रश्क खाते हैं, लेकिन उन खतरों को नहीं समझते जो उस इमेज को बनाए रखने के लिए मुझे झेलने पड़ते हैं। मैं उसकी दरख्वास्त कबूल कर लेता और ऊपर से शमी आ जाता तो कल्पना कीजिए कि मेरा अंजाम क्या होता। जो फौजदारी तब वहाँ होती उसमें मैं मरता या न मरता, दोनों ही तरीकों से मेरा अंजाम बहुत बुरा होता। इसलिए हर काम सही जगह सही मौके पर होना चाहिए। और फिर राजी औरतों का कोई घाटा है दिल्ली शहर में? बटुआ खोलिए, जितनी मर्जी निकाल लीजिए। नीचे पहुंचकर हम मेरी कार में सवार हुए। मैंने कार को सड़क पर डाला। पाँच मिनट मैंने खामोशी से कार चलाई। किधर जा रहे हो? एकाएक वो बोली, नेहरू प्लेस। मैंने जवाब दिया, वहाँ किस लिए? वहाँ मेरा ऑफिस है, जहाँ की मुझे थोड़ा काम है। तुम्हारी जालंधर की गाड़ी में अभी दो घंटे का वक्त है। कैसे मालूम? रेलवे इंक्वायरी को फ़ोन किया था। ओह, नेहरू प्लेस पहुंचकर मैंने कार को पार्किंग में खड़ी किया और उसे साथ चलने को बोला। नहीं, वो बोली, मैं कार में ही बैठती हूँ, यूँ तुम जल्दी लौटोगे, मर्जी तुम्हारी। कार से निकलकर मैं उस इमारत में दाखिल हुआ जिसकी पांचवी मंजिल पर मेरा ऑफिस था। लिफ्ट द्वारा मैं उस मंजिल पर और आगे अपने ऑफिस में पहुंचा। रजनी को मैंने रवानगी की तैयारी करते पाया। अरे, मुझे देखकर वो हैरानी से बोली, आज तो कमाल हो गया। कमाल? मैं सकपकाया, बल्कि करिश्मा हो गया। आपके मुबारक कदम क्लोजिंग टाइम पर ऑफिस में पड़ गए।
बाज आजा, वो हँसी। मैं बीच का दरवाज़ा खोलकर अपने कक्ष में पहुँचा और अपनी एग्जीक्यूटिव चेयर पर ढेर हुआ। वो भी मेरे पीछे पीछे वहाँ पहुँची। बहुत हलकान लग रहे हो, वो सहानुभूति स्वर में बोली। राजधानी के बाहर के धक्के खा के आया हूँ। ओह, चंडीगढ़ गए थे या शिमला ही पहुँच गए थे? मस्करी करती है। नहीं सर, मैं तो बिल्कुल सीरियस हूँ। गुड़गांव गया था। लो, पड़ोस में होकर आ रहे हो और जाहिर कर रहे हो जैसे वाघा बॉर्डर से लौटे हो। बैठ। वो मेरे सामने एक विजिटर चेयर्स पर बैठ गई। पंचकुला में मैं बोला, हमारा एक कॉन्टैक्ट था जो कि अपने आप को सिक्योरिटी एडवाइज़र बताता था और पार्ट टाइम पीडी था। जुल्का? तत्काल वो बोली, आदेश जुल्का। वही, एक ही बार तीन साल पहले हमारा उससे वास्ता पड़ा था। पता नहीं वो अभी भी इसी धंधे में है या नहीं। तेरे को उसका एड्रेस, फ़ोन नंबर वगैरह सब मालूम है? सब मालूम है। उसको फ़ोन लगा, मैं अपनी डायरी लेकर आती हूँ। वो डायरी लाई जिसमें से उसने चुटकियों में आदेश जुल्का का फ़ोन नंबर तलाश कर लिया। उसने उस नंबर को कॉल लगाई, फिर माउथपीस पर हाथ रखकर बोली, वो अभी है नहीं, फ़ोन सुनने वाला आधे घंटे में फ़ोन करने को बोल रहा है। मैंने टाइम का हिसाब लगाया, आधे घंटे की गुंजाइश मेरे पास बराबर थी, लेकिन उतना अरसा अनीता जोशी को कार में बैठे बोर होना पड़ता। क्या फ़र्क पड़ता था, स्टेशन पर भी तो गाड़ी के इंतज़ार में बोर ही होना पड़ता। उसको यहाँ का नंबर दे। मैं बोला, मेरा नाम बता और बोल कि वो आधे घंटे से पहले लौट आए तो यहाँ फ़ोन करे। रजनी ने वो सब माउथपीस पर दोहराया और संबंध विच्छेद कर दिया। अब बोलिए। वो बड़ी आत्मीयता से बोली, इस वक्त कैसे आए? कॉफ़ी पिएगी? मैं बोला, पीऊँगी, लेकिन मंगा। नीचे एक रेस्टोरेंट था जो कॉफ़ी, स्नैक्स वगैरह डिलीवर करता था। उसके वहाँ फ़ोन करके कॉफ़ी का ऑर्डर दिया। आप अपना केस मुझे बताइए। फिर वो बोली, आज मैं उसे हल करने में आपकी मदद करती हूँ। क्या कहने, आप बताइए तो सही। तू और और कौन? मैं और सिर्फ मैं। ठीक है, बताता हूँ, लेकिन इस उम्मीद पे नहीं कि तू मेरी कोई मदद कर सकेगी। तो फिर मैं समझूंगा मैंने लाइट थिंकिंग की। चलिए ऐसे ही सही।
सुन, वो क्या है कि फ्रान पाब्लो नाम की एक संवेदनशील नौजवान लड़की अपने एक मवाली बाप की छत्र छाया त्याग कर मुंबई से निकली तो बजारिया नागपुर गुड़गांव पहुँच गई। गुड़गांव में उसने अपना नाम बदलकर फाल्गुनी पावले रख लिया और एक नौकरी तलाश कर ली। कुछ अरसे बाद उसकी पुखराज सिंगला नाम के अपने से सोलह साल बड़े एक छोटे मोटे नेता और दौलतमंद बिल्डर से मुलाकात हुई, जो कि जल्दी ही आशनाई में तब्दील हो गई। बिल्डर पागलखाने में भर्ती एक लाइलाज पागल बीबी का पति था, इसलिए दोनों शादी नहीं कर सकते थे। छह महीने वो सिलसिला चलता रहा। एक रोज एकाएक वो लड़की गुड़गांव से गायब हो गई। समझदारी की देर आए दुरुस्त आए वाला काम किया। जिस ताल्लुकात का कोई हासिल न हो उसे बनाए रखने का क्या फ़ायदा। लाख रुपए की बात कही। रजनी, तू तो बहुत जहीन है। वो शर्माई। कैसे अपनी जहनियत छुपाए रखती है। किसी को कभी भनक तक नहीं लगने देती। इतने अरसे से मेरे साथ काम कर रही है, मुझे भी पता न लगने दिया। आगे बढ़िए आगे, मैं तो तैयार हूँ, लेकिन तू मुझे आगे बढ़ने कहाँ देती है। अरे अपनी कहानी आगे बढ़ाइए। ओह, कहानी आगे बढ़ाऊँ, मैं तो कुछ और ही समझा था। बिल्ली को ख्वाब में भी छीछड़े ही दिखाई देते हैं। क्या कहा? कुछ नहीं, आगे बढ़िए, या आगे मैं अपना अंदाज़ा पेश करूँ। कर गुड़गांव छोड़कर वो दिल्ली आ गई। गुड़गांव जैसे कोई नौकरी यहाँ तलाश कर ली और नए सिरे से नई ज़िंदगी जीने लगी। तेरी आधी बात ठीक है, वो दिल्ली बराबर आई, यहाँ नौकरी की तलाश कर ली, लेकिन गुड़गांव जैसी स्ट्रेट डिसेंट जॉब नहीं। हालाँकि वो ऐसा कर सकती थी क्योंकि नौकरी का उसे तजुर्बा था। जब वो अपने ना तजुर्बेकारी के दौर में गुड़गांव में डिसेंट जॉब तलाश कर सकती थी तो तजुर्बा हो जाने के बाद दिल्ली में भी कर सकती थी, लेकिन यहाँ उसने वो जॉब पकड़ी, सभ्य समाज में जिसे हकारत की निगाह से देखा जाता है। यहाँ वो बार बाला बन गई, जिसका काम ग्राहकों को रिझाने के लिए बार में नाचना गाना होता है और ड्रिंक्स को प्रमोट करना होता है। वो मिर्चू चेलानी नाम के एक संदिग्ध चरित्र के व्यक्ति की रेड ड्रैगन नाम की घटिया क्लब में काम करने लगी और खुद अपने पतन की वजह बनी। क्यों? वजह मेरी समझ से बाहर है।
गुड़गांव में अपने बॉयफ्रेंड पुखराज सिंगला से उसे कोई इमोशनल शौक लगा था तो उससे उबरने के लिए पतन की राह पर चलना ज़रूरी थोड़े ही था। जिसका दिल टूटता है वो ही जानता है। कबूल, लेकिन दिल एकाएक तो नहीं टूटा था। उसे मालूम था कि उसने एक शादीशुदा मर्द से दिल लगाया था। शायद न मालूम हो, शायद एकाएक मालूम हुआ हो। वो रिश्ता तोड़ देना काफ़ी क्यों नहीं था? शहर, नौकरी, घर-बार सब छोड़ देने की क्या ज़रूरत थी? वो भी थी तो हमेशा के लिए ऐसा करने की क्या ज़रूरत थी? टूटा दिल सेट हो जाता है, वक्त बड़े बड़े गम बुला देता है। ज़िंदगी कोई मिस एडवेंचर हो तो उसके साथ चिपके रहने में तो कोई समझदारी नहीं होती। आप ठीक कह रहे हैं, ज़रूर उसको कोई ऐसा बेमिसाल शौक लगा था जिसकी कल्पना हम नहीं कर सकते, लेकिन उसकी वजह से खुद को बर्बादी की राह पर डाल देना तो समझ में नहीं आता। अपनी अपनी सोच है। बारबाला का पेशा उसको बर्बादी की राह नहीं लगता होगा। कुछ और भी तो किया उसने। और क्या किया? ड्रग एडिक्ट बन गई, हीरोइन का नशा करने लगी। अरे, और इसी वजह से उसकी जान गई। अपने घर में हीरोइन के overdose से मरी पाई गई। ओ my God! अभी इसमें भी भेद है। इसमें भी भेद है? हाँ, पुलिस का कहना है कि जहाँ उसकी लाश पाई गई थी वहाँ उसकी मौत नहीं हुई थी। वो मरी कहीं और थी और बाद में उसकी लाश को उसके फ्लैट के बेडरूम में शिफ्ट किया गया था। ऐसा किसने किया होगा? ऐसा क्यों किया होगा? यही तो समझ में नहीं आ रहा। लेकिन तेरी समझ में तो आ भी चुका होगा। आप मजाक कर रहे हैं। लेकिन अगर आपकी तरह मुझे मुकम्मल केस की जानकारी होती तो कोई बड़ी बात नहीं की आ चुका होता। क्या कहने। तभी कॉफ़ी वहाँ पहुँची। कॉफ़ी के दौरान मैंने उसे सब कुछ कह सुनाया, जिसमें टोकस के साथ हुई दो झड़पें भी शामिल थी। सर, वो संजीदगी से बोली, ये जिसे आप टोकस बोल रहे हैं, आप उसका हुलिया बयान कर सकते हैं? क्यों? मैं सकपकाया। क्या बात है? बात आगे आती है, आप पहले उसका हुलिया तो बोलिए। मैंने बोला, आपको इस शख्स से बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। वो बोली, क्योंकि ये आपकी तलाश में है। कैसे मालूम? दिन में तीन चार बार इसने यहाँ आपकी बाबत फ़ोन किया। कैसे मालूम कि इसने फ़ोन किया? नाम बताया, बोला टोकस बोल रहा था। नहीं, तीन बजे के करीब वो यहाँ पहुँच गया था, तब बोला था तो मैंने उसकी आवाज़ साफ पहचानी थी। ओह, क्या पूछता था? वही जो टेलीफोन पर पूछता था।
आप कहाँ मिलेंगे? ऑफिस इसलिए चला आया था क्योंकि शायद उसे यकीन नहीं आया था कि फ़ोन पर मैं आपके बाबत सच बोल रही थी। फिर आपके घर का पता पूछने लगा, उन ठिकानों का पता पूछने लगा जहां आप हो सकते थे। बड़ी मुश्किल से मैंने उसे टाला। रुकने से पहले बीच का दरवाज़ा खोलकर उसने वहाँ भी झाँका। सर, उसकी शक्ल पर लिखा था कि अगर आप ऑफिस में होते तो यहीं आपकी, अब क्या बोलूं, लाश गिरा देता। ऐसा ही मिजाज जान पड़ता था उसका। दो बार पिट चुकने के बाद भी ऐसा हौसला दिखाया कमीने ने। शायद इसलिए दिखाया क्योंकि दो बार पिट चुका था और अब समझता था कि उसकी बारी थी। आए तो सही यहाँ, इस बार दूसरी बाह भी तोड़ दूंगा और एक टांग भी। आप सावधान रहिएगा, ये भी कोई कहने की बात है। बहरहाल तू वो किस्सा छोड़, हम कुछ और बातें कर रहे थे। अभी तू उसी सिलसिले में अपने रोशन ख्यालात से मुझे निहाल कर। करूं? हाँ प्लीज़। आप कहते हैं कि वो लड़की ड्रग एडिक्ट बन चुकी थी, हीरोइन का रेगुलर नशा करती थी। हाँ, उसकी मौत की वजह हीरोइन का Overdose निर्धारित की गई थी। हाँ, फिर ऐसी लड़की को वो शख्स जिसका नाम आपने टोकस बताया, रात के दो बजे हीरोइन की सप्लाई डिलीवर करने क्यों आया था? जिस लड़की के पास Overdose के लिए हीरोइन थी, उसको हीरोइन की एडिशनल सप्लाई की ऐसी एक्सप्रेस ज़रूरत क्या पड़ गई थी? मैं भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। वो बड़ी शान से मुस्कुराई। क्या मतलब हुआ इसका? मैं बोला, मतलब आप निकालिए, डिटेक्टिव आप हैं, तू महा डिटेक्टिव है। अब बोल क्या मतलब हुआ इसका? इस बंदी शकरकंदी की नाचीज राय में वो नाटकीय अंदाज से बोली, टोकस के रात के दो बजे लड़की के फ्लैट पर जाने की वजह कोई और थी, तो उसने वो वजह क्यों बयान की? अनीता जोशी के लिए वो हतप्राण लड़की के फ्लैट पर जाना चाहता होगा, लेकिन अकेला नहीं जाना चाहता होगा। इस वजह से उसने अनीता जोशी को वो फर्जी वजह बताई और उसे साथ लेकर पड़ोस के फ्लैट पर पहुंचा। अकेला क्यों नहीं जाना चाहता होगा? उसने कुछ क्षण सोचा और फिर बोली, ज़रूर उसे पहले से खबर होगी कि वो लड़की अपने फ्लैट में मरी पड़ी है। अकेला था वो, इसलिए नहीं जाना चाहता होगा कि कहीं उसे ही कातिल न समझ लिया जाए। लेकिन जाना क्यों चाहता था? ताकि लाश बरामद हो पाती। मैंने फिर हैरानी से रजनी की तरफ देखा। वो लड़की आप कहते हैं कि अकेली रहती थी, किसी को उससे कोई काम न पड़ता तो वो उस तन्हा फ्लैट में कई दिन मरी पड़ी रह सकती थी।
आजकल कड़ाके की ठंड का मौसम है। खाली फ्लैट में तो लाश यूँ समझिए कि रेफ्रिजरेटर में थी। लाश की जल्दी बरामदी से टोकस का क्या मतलब? हो सकता है वो खुद अपनी मर्जी से वहाँ न गया हो, किसी ने उसे वहाँ भेजा हो। जिसने भेजा होगा उसको लाश की जल्दी बरामदी से कोई मतलब होगा। किसने किसने भेजा होगा मुझे क्या मालूम। मेरे जहन में मिर्चू चेलानी का अक्स उभरा। मैं कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, आमतौर पर कातिल की मंशा ये होती है कि उसकी करतूत ज़्यादा से ज़्यादा देर तक न उजागर हो, क्योंकि कत्ल हुए जितना ज़्यादा वक्त गुजरा होता है उतनी ही मुश्किल उसकी तफ्तीश होती चली जाती है। मसलन कत्ल का एग्जैक्ट वक्त निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है, गवाह तलाश करने मुश्किल हो जाते हैं वगैरह। लेकिन इस केस में एन उलट क्यों? क्यों कोई चाहता था कि लाश जल्दी बरामद हो? हो सकता है किसी खास वक्त की उसके पास एलीबाई हो जो कि तभी काम कर सकती हो जबकि लाश बरामद हो और उसी वक्त के आसपास कत्ल होना निर्धारित हो जिस वक्त की कातिल के पास एलीबाई थी। रजनी, आज मैंने एक बड़ा फैसला किया है। क्या? कल से मैं बाहर रिसेप्शन पर बैठूंगा और तू यहाँ मेरी जगह बैठेगी। वो जोर से हंसी। पंचकुला फिर फोन लगा। मैं घड़ी देखता बोला, उसने लगाया। जुल्का तब भी उपलब्ध नहीं था। सारिका सक्सेना के बारे में क्या कहती है? मैं बोला, उसके बारे में क्या कहूँ? अरे जैसे इतना अच्छा अच्छा अभी कह के हटी है, वैसे कुछ उसके बारे में भी उचर। उसकी मौत ऐन उस तरीके से क्यों हुई जिससे एक दिन पहले डिम्पल कोठारी उर्फ फाल्गुनी पावले की मौत हुई? आप तो कहते हैं कि उसका कत्ल हुआ है। हाँ कहता हूँ, इसलिए कहता हूँ कि वो ड्रग एडिक्ट नहीं थी, लेकिन ऐन इसी वजह से वो अपने में हीरोइन का overdose इंजेक्ट कर बैठी हो सकती है, क्योंकि ड्रग एडिक्ट नहीं थी। मेरी राय में आपको ये पता लगाने की कोशिश करनी चाहिए कि हम पेशा होने के अलावा क्या किसी और तरीके से वो डिम्पल कोठारी से परिचित थी। मसलन शायद सारिका सक्सेना भी पहले गुड़गांव रहती हो। मैं पता करूँगा, लेकिन उससे होगा क्या? अगर वो दोनों लड़कियां पहले से वाकिफ़ थी तो भी क्या हुआ? आप पहले पता कीजिए, हो सकता है उन दोनों में कोई ऐसा लिंक निकल आए जो अपनी कहानी खुद कहे। हम्म, अब बोल, पुखराज सिंगला के बारे में तेरी क्या राय है? खराब। क्या मतलब? नौजवान लड़कियों के पीछे पड़ने वाले, उन्हें पटाकर अपना उल्लू सीधे करने वाले, उम्रदराज ऊपर से शादीशुदा मर्दों के बारे में मेरी राय अच्छी नहीं हो सकती। अरे वो बालिग खुद मुख्तार लड़की थी तो भी नादान थी, ना तजुर्बेकार थी। ऐसी लड़कियां पट जाती हैं। हाँ, मर्दों की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर पट जाती है। तो तू क्यों नहीं पटती? क्या? कब से इस कोशिश में हूँ मैं। मेरी सीनियरिटी का ही लिहाज करती तो पिछले से पिछले कैलेंडर ईयर में पट चुकी होती। फिर पहुंच गए एक आने वाली जगह पर। तेरा ये हाल तब है जबकि मैं आंखों में ऐसा मिकनातीसी सुरमा लगाता हूँ कि सुंदरी बालाएं खुद ही खिंची चली आती हैं। कोई और बात कीजिए, पहले ये तो मुकम्मल हो। मैं उठ के चली जाऊंगी। अच्छा अच्छा, अब पुखराज सिंगला की बोल। आप बोलिए, आपकी क्या राय है उसके बारे में? आप तो उससे रूबरू मिले हैं। मुझे तो ठीक ही लगा था। क्या ठीक लगा था? भाई, जज्बाती आदमी था, लड़की को दिलो जान से चाहता जान पड़ता था। अपाहिज बीबी वाली मजबूरी न होती तो ज़रूर शादी की पेशकश करता, बल्कि जिद करता। आप दोनों में लंबी कोर्टशिप चली बताते हैं। हाँ, साल से ऊपर की तो यकीनन ये लंबी कोर्टशिप ही कहलाती है। इतने अरसे में उसकी मजबूरी लड़की की समझ में आई, आनी तो चाहिए। तो साथ छोड़कर चल क्यों दी? क्यों यूं अचानक, क्यों यूं गायब हो गई जैसे पीछे उसका कोई वजूद ही नहीं था? कोई बड़ा इमोशनल शॉक लगा हो। ये बात आप पहले कह चुके हैं, मैं फिर कह रहा हूँ, लड़की के उस एक्शन की कोई खास ही वजह होनी चाहिए, होगी ही। लेकिन अब तो क्या मालूम पड़ेगी, लड़की तो मर गई, यही तो प्रॉब्लम है। शायद सिंगला को इस बाबत कुछ मालूम हो। नहीं मालूम था। वो तो खुद आज भी हैरान है और सोच सोच कर हलकान है कि फाल्गुनी ने ऐसा क्यों किया। ड्रामा करता होगा। क्यों भला? अपने आप को पाक साफ और शहीद साबित करने के लिए, अपना इमेज बनाने के लिए, दिल्ली से आए जासूस शिरोमणि को उल्लू बनाने के लिए। अच्छा, ज़रूर उसी ने कोई करतब किया होगा जिसकी वजह से लड़की यूँ एकाएक उसे छोड़ गई। क्या करतब किया होगा? उसने अनभिज्ञता से कंधे उचकाए। बल्कि इससे भी बड़ा सवाल है कि क्यों किया होगा? फुल अंडरस्टैंडिंग के तहत जो सिलसिला इतने सुचारू रूप से चल रहा था, उसमें क्यों खुद उसने बाजी मारी होगी? वैसी ही कोई और मिल गई होगी। ऐसा और नहीं तो क्या? हूँ, आप तो लगता है सिर्फ उसकी बातें सुनकर जो उसने कहा उससे सतवचन मानकर चले आए। आपको उसकी गहरी पड़ताल करनी चाहिए थी। मैं अब करूँगा, कोई बड़ी बात नहीं की। गहरी पड़ताल से आपको पता चले कि वो लड़की दिल्ली का रुख करने से पहले ही ड्रग एडिक्ट थी और उसको ये लत लगाने वाला शख्स और कोई नहीं, खुद पुखराज सिंगला था। फिर तो हो सकता है कि सिंगला भी ड्रग एडिक्ट हो। हो सकता है, हो सकता है ड्रग लॉर्ड हो। क्या नशे का बड़ा सौदागर हो। ठेकेदारी उसके असल धंधे की ओट हो। तू अब कुछ ज़्यादा ही लंबी छोड़ रही है। आप कहते हैं कि एन टाउन हॉल के सामने से उसकी कार चोरी चली गई, तब वो कहाँ था? मैंने पूछा तो नहीं, लेकिन भीतर टाउन हॉल में ही होगा। और ज़रूरत पड़ने पर अपनी बात की तस्दीक करने के लिए वो चार गवाह पेश कर देगा। क्या बड़ी बात है, आखिर चोर चोर मौसेरे भाई। क्या कहना चाहती हो? वो ही कातिल है। दिल्ली में उसकी फैंसी कार किसी ने पहचान ली तो खुद उसे कहीं गर्त कर दिया और बोल दिया चोरी चली गई, ताकि ये लगे कि जिसने कार चुराई थी उसी ने कत्ल किया था। तो उसके खिलाफ है, इसलिए ऐसा कह रही है। शादीशुदा होते हुए कुंवारी लड़की को बहला फुसलाकर अपने पर आशिक कराने वाले खसमा खाने के और में हक में होंगी। आप साबित करके दिखाइए कि सब किया धरा उसी का है तो ये कॉफ़ी मेरी तरफ से। मैं हंसा। पंचकुला वाला फ़ोन फिर ट्राई कर। मैं फिर बोला। उसने किया, नतीजा वही निकला। मैंने वो फ़ोन नंबर अपने मोबाइल पर नोट कर लिया और उठ खड़ा हुआ। रजनी ने प्रश्न सूचक नेत्रों से मेरी तरफ देखा। मैं और नहीं रुक सकता। मैंने अभी नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचना है। तू भी चल, मैं तुझे रास्ते में उतारता जाऊंगा। मेरा घर यहाँ से नई दिल्ली स्टेशन के रास्ते में कहाँ है? अरे थोड़ी सी डाइवर्शन है, उसके लिए अभी टाइम है, गुंजाइश है, चल। उसने सहमति में सिर हिलाया। फिर उसने बत्तियां बुझाई, ऑफिस लॉक किया और मेरे साथ हो ली। हम नीचे पार्किंग में पहुँचे। मैंने फासले से ही देख लिया था कि अनीता जोशी कार में बैठी बेचैनी से पहलू बदल रही थी।
मेरे कार के करीब पहुँचने पर उसने कोई सख्त बात कहने के लिए मुँह खोला, लेकिन फिर रजनी को देखकर इरादा बदल लिया। सॉरी, मैं बोला, जरा देर हो गई। जरा? वो बोली, शायद जरा से ज़्यादा। इनसे मिलो, ये मेरी सेक्रेटरी रजनी शर्मा है और रजनी, ये अनीता जोशी है। हेलो, अनीता जोशी। अनीता बोली, pleased to meet you, so am I. Rajni बोली, मुझे इनकी किसी भी बहन जी से मिलकर हमेशा बहुत खुशी होती है। बहन जी? अनीता सकपकाई। चलो पतंग सही। अनीता ने उलझनपूर्ण भाव से मेरी तरफ देखा। मैंने आंखों से उसे आश्वासन दिया और रजनी से बोला, बैठो। कहाँ? रजनी बोली। मैंने कार का पिछला दरवाज़ा खोला। मुझे एकाएक एक काम याद आ गया है। यहाँ की मार्केट से मुझे कुछ खरीदना है। मुझे टाइम लगेगा। आप लोग चलिए, मैं बाद में ऑटो कर लूँगी। और वो घूमकर आगे बढ़ी। मैं लपक कर उसके करीब पहुँचा और बाँह पकड़कर उसे रोका। खामखा मूड खराब मत कर, मैं बोला, उससे मेरी वाकफियत महज कारोबारी है। किसका कारोबार, उसका या आपका? रजनी तू तो नेवर माइंड, पतंग लूटना आपका शगल है, जारी रखिए। वो चली गई। मैं लौटकर कार की ड्राइविंग सीट पर सवार हुआ और कार को स्टार्ट करके आगे बढ़ाया। क्या बात थी? अनीता उत्सुक भाव से बोली। कोई नहीं, मिजाज दिखा रही थी। ऐसी कोई बात नहीं, उसे वही काम याद आ गया था। तुमने कितना टाइम लगाया लौटने में? जरा सी देर को गए, एक घंटे में लौटे। आधे घंटे में। वो भी क्या काम होता है, इंतज़ार करना पड़े तो। चुप करके बैठो, बातें मत कराओ, ट्रैफिक बहुत है, एक्सीडेंट हो जाएगा। बड़े अनिच्छापूर्व भाव से वो खामोश हुई, लेकिन खामोश बैठी न रह सकी। तुम्हारा अपनी सेक्रेटरी के साथ अफेयर है? कुछ क्षण बाद वो बोली। नहीं, झूठ मत बोलो। अरे नहीं बाबा, अलबत्ता इतना कह सकता हूँ कि काश की होता। वो वैसी लड़की नहीं है। वैसी लड़की नहीं है का क्या मतलब? किसी से अफेयर होना क्या खराब बात होती है? नहीं, बहुत बढ़िया बात होती है, लेकिन कुछ बढ़िया बातें भी ऐसी होती है जो हर किसी को रास नहीं आती। मुझे मालूम है। क्यों एकाएक उसे काम याद आ गया था? क्यों आ गया था? पीछे नहीं बैठना चाहती थी। मैं उठ के पीछे चली जाती और उसे आगे तुम्हारे साथ बैठने देती तो उसे साथ चलने में कोई एतराज़ न होता, तो कोई ज़रूरी काम याद न आता। उसकी बात गलत नहीं थी। Mister Kohli, she is in love with you.
I can lay any bet upon it. अब खामोश बैठो, प्लीज़। वो खिड़की से बाहर देखने लगी। कार में कोई लड़की मेरे साथ हो तो हमेशा ज़्यादा बोलती है, शायद इसलिए क्योंकि उसने मेरी भी कसर पूरी करनी होती है। दिल्ली के बेहिसाब ट्रैफिक में कार खामोशी से न चलाई जाए, एकाग्रता भंग होती है और एक्सीडेंट का खतरा होता है। पैसेंजर सीट पर बैठी बाला इस बात को खातिर में नहीं लाती। एक लीटर में पाँच सौ लफ्ज़ों की रफ्तार से बोलती है और सुनने वालों का गला बैठ जाता है। हम नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँचे। मैंने उसके लिए जालंधर का टिकट खरीदा, साथ में हज़ार रुपए दिए और अपना एक विजिटिंग कार्ड दिया। लौटा दूंगी, वो बराए कंठ से बोली। मैं वसूल कर लूँगा, मैं बोला। नौजवान लड़कियों पर हुई अपनी इन्वेस्टमेंट को रिकवर करना मुझे आता है। कर लेना रिकवर, कुछ भी न छोड़ना। ऐसा ही होगा। मैंने तुम्हें देर से समझा। कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। मैं वापस कब लौटूं? जब अखबार में पढ़ लो कि तुम्हारी दोनों सखियों के कत्ल के राज पर से पर्दा उठ गया है और कातिल गिरफ्तार हो गया है। कत्ल? दोनों? हाँ। मैंने उसे ट्रेन में सवार कराया। ट्रेन के रवाना होने तक मैं वहाँ रुका और फिर वापस बाहर को चल पड़ा। लौटकर तो उसे आना ही था। दिल्ली की लाइफ का एक बार लगा चस्का कहीं छूटता था। लौटने पर बड़ी हद ये होता कि किसी और क्लब में पहुंच जाती और किसी और टोकस या शमी का उस पर कब्जा हो जाता। मैं स्टेशन से बाहर निकला और उधर बढ़ा जिधर मैंने कार पार्क की थी। दो शानदार सूट बूट से सजे व्यक्ति मेरी तरफ बढ़े। वो करीब पहुंचे तो मैंने महसूस किया कि उनकी पोशाकें ही शानदार थी, औकात शानदार नहीं थी, जिसे कि फैंसी सूट बूट से भी कोई आसरा नहीं मिल रहा था। वो मेरे सामने आ खड़े हुए। क्या है? मैं सख्ती से बोला। हमेरे को कुछ नहीं है। एक बोला। बॉस को है। उसको क्या है? तुम्हेरे को मांगता है। क्यों मांगता है? कौन है बॉस तुम्हारा? मिस्टर पाब्लो, अलेक्स पाब्लो। दूसरा बोला। और कुछ पूछना मांगता है? नहीं। किधर जाना है? बोलेगा कार किधर है? मेरी जेब में। मस्करी नहीं मांगता बाप। अरे यहाँ कार पार्किंग में ही तो होगी। उधर चल, उधर चल के उसमें बैठने का है। अपन तुम्हारे साथ बैठेगा। पोपट हमारा कार में आएगा।
उस इंतज़ार के साथ हम रोड पर पहुँचे। किधर चलूँ? मैंने पूछा। अभी पोपट अपना कार आगे निकालेगा, उसके पीछू चलने का है। अच्छी बात है, ठीक से चलाने का है, एक्सीडेंट नहीं मारता, चालान नहीं माँगता, कोई पंगा कोई गलाटा नहीं माँगता। हो गया तो तो ये। उसने गन निकाल कर मुझे दिखाई। आगे कुछ कहना ज़रूरी न रहा। फिर भी मैंने कहा, क्या बोला तेरा बॉस? मैं बोला, मैं आने से इनकार करूँ तो तू मुझे गोली मार दे। वो बोला, तुम इनकार नहीं करोगे तो फिर गन क्यों दिखाता है? कोई टाइम माथा फेला होता है, अकल काम नहीं करती। उससे बहस करना बेकार था। हम खान मार्केट पहुँचे। वहाँ अगली कार एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट के सामने रुकी। चलो, मेरे साथ सवार शख्स पोपट का जोड़ीदार नॉन पोपट बोला, मैं चाइनीज़ पसंद करता हूँ। मैं बोला, लेकिन आज मेरा मुगलई का मूड है, हुज्जत नहीं। बॉस तुम इधर खाने के वास्ते नहीं आया। ओह, खाने के वास्ते नहीं आया तो किस वास्ते आया? बॉस से मिलने के वास्ते। वो इधर मिलेगा? हाँ। चाउमीन खाता? बीड़ू, मेरे से सब्र का तोड़ा है, मैं भयानक हो जाएगा। अभी क्या है, थोबड़े से तो अभी भयानक लग रहा है। उसने गन निकाल ली। इधर गोली चलाने की तेरी मजाल नहीं हो सकती। घुटने में नाल साथ जोड़कर किसी को आवाज़ सुनाई नहीं देती। तेरे को पक्का मालूम है ऐसे गोली चलाने से आवाज़ नहीं सुनाई देती? अभी पक्का मालूम होगा ना? अच्छा अच्छा, कार इधर ही छोड़ूं? हाँ, चालान हो जाएगा, क्रेन ले जाएगी। पोपट पहले अपनी गाड़ी पार्किंग में लगाएगा, फिर तुम्हारी लगाएगा। कहाँ? पिछवाड़े में मैदान है, चाबी इग्निशन में ही छोड़ने का है। मैं कार से बाहर निकला, दूसरी तरफ से वो भी बाहर निकला और मेरे साथ हो लिया। हम रेस्टोरेंट में दाखिल हुए। वो ढाबे जैसा रेस्टोरेंट था जिसमें उस घड़ी इक्का दुक्का ग्राहक ही मौजूद था। मेज़ों की दो कतारों के बीच से गुजरते हम पिछवाड़े की ओर बढ़े। किसी ने हमारी तरफ तवज्जो न दी। पिछवाड़े में दो दरवाजे थे, जिनमें से एक झूलने वाला था और उसके ऊपर के भाग में शीशा लगा था। शीशे के भीतर मेरी निगाह पड़ी तो मुझे मालूम हुआ कि वो रेस्टोरेंट की किचन का दरवाज़ा था। नॉन पोपट ने दूसरा दरवाज़ा खोला। हमने उसके पार कदम रखा तो मैंने खुद को नीम अंधेरी ड्योढ़ी में पाया, जिसमें से ऊपर को जाती वैसे ही नीम अंधेरी सीढ़ियाँ थी। उसने मुझे सीढ़ियों की तरफ टहोका। आगे पीछे चलते हमने सीढ़ियाँ तय की और ऊपर पहुँचे। ऊपर भी वैसी ही ड्योढ़ी थी, लेकिन वहाँ रोशनी ज़्यादा थी।
आगे एक बंद दरवाज़ा था। इधर ठहरो, वो बोला, अभी आता है। किधर से आता है? मैं बोला, अरे बॉस को खबर करना है ना, बोलता है ना कि तुम आयला है। बंद दरवाज़ा ठेल कर वो भीतर चला गया। मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। दो मिनट खामोशी से गुजरे, फिर सीढ़ियों पर आहट हुई। मैंने घूमकर देखा तो पोपट को उधर आता पाया। नॉन पोपट अभी भी दरवाजे के पीछे गायब था। पोपट ने करीब आकर मुझे मेरी कार की चाबी सौंपी। उसने अपने जोड़ीदार के पीछे भीतर जाने की कोशिश न की, वो वहीं मेरे करीब ठिठका खड़ा रहा। नॉन पोपट लौटा, वो दरवाजे पर ही रुक गया। आओ, वो बोला। मैंने सिगरेट फेंका और उसकी तरफ बढ़ा। आज की कहानी बस यहीं तक। आगे की कहानी को जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। अगर ये नावल आपको पसंद आया है तो please like, share, subscribe my channel.